मैं सिरकानत कमार, आप सभी को सिखाना चाहूंगा आज Redox Reaction, जो Class 10th की First Chapter का Topic है आई हम लोग देखेंगे इस Topic को, बहुत Important Topic है और बहुत असान में से हम लोग इस चीज़ को समझेंगे एक बढ़े लोग देखेंगे इस वीडियो को और कभी नहीं बुल पाएगा, आई हम लोग पढ़ते हैं Redox Reaction होता कि Redox Reaction एक ऐसा Chemical Reaction है, जिसमें Oxidation और Reduction दोनों एक ही Reaction में एक साथ takes place करती है, वैसे Reaction को हम लोग Redox Reaction बोलते हैं यह Redox Reaction के एक एग एजामपल, जो कि NCRT की भी है MnO2 प्लस HCl gives out MnCl2 प्लस H2O प्लस Cl2 अब Oxidation और Reduction दो टम्स आते हैं During the Redox Reaction तो Oxidation क्या होता है, उस चीज़ को भी हम लोग यहां सीख लेते हैं Oxidation जो होता है, gain of oxygen होता है या loss of hydrogen होता है और इसका just opposite जो होता है, वो reduction होता है gain of oxygen होता था Oxidation में यहां gain of hydrogen होगा, यहां loss of hydrogen होता था तो यहां loss of oxygen होगा Oxidation reduction को Oxidation को हम लोग oxidize भी बोलते हैं, confuse होने की कोई ज़रूत नहीं सब्दों पे reduction को हम लोग reduce भी बोलते हैं तो आईए अब इस reaction के तरफ चलते हैं पहले हमारे पास MnO2 था और MnO2 अब MnCl2 में convert हो गया है यानि हमारे पास Mn के पास पहले O था और यहां पे O गायब हो चुका है यानि क्या हो रहा है? Loss of oxygen यानि loss of oxygen हो रहा है यानि इसका क्या हो रहा होगा? reduction हो रहा होगा, ठीक है? अब HCl को देखे, तो HCl से देखो H2 में गया है H के पास पहले Cl था अब H के पास O आ चुका है यानि यहां पे अब क्या हो रहा है? gain of oxygen यानि इसका हो रहा होगा oxidation ऐसे ही HCl से देखे, C2 में चला गया है यानि यहां पे hydrogen का loss हो रहा है hydrogen का अगर loss भी होता है तो इसको में क्या बलता है? Oxidation तो इनका भी क्या हो रहा है? Oxidation तो जिनका Oxidation होता है, वह oxidized होता है और जिनका Reduction होता है, वह Reduce होता है अब यहां पे एक और टाम निकल के आता है Oxidizing agent और Reducing agent Oxidizing agent जो Reduction कराता है जो oxidation कराता है या जिसका reduction होता है वो oxidizing agent कराता है तो reduction किसका हो रहा है MnO2 यानि अपना oxygen दे कौन रहा है जो oxygen दे रहा है oxygen कौन दे रहा है MnO2 तो MnO2 को हम लोग बोलते है oxidizing agent और जिनका oxidation होता है यानि जो oxygen लेते हैं उनको हम लोग बोलते है reducing agent क्या बोलते हैं reducing agent तो oxidizing agent compound which undergoes reduction अगर असान भासा में सिखना चाहें जिनका reduction होगा वो oxidizing agent कलाएंगे और जिनका oxidation होगा वो reducing agent कलाएंगे तो भाईव ये मेरा topic था Redox reaction इस वीडियो को जरूर देखिएगा और वादा करता हूँ कि इस असान से topic को आप life में कभी ने भूद पाईएगा धन्यवाद जरूर इस वीडियो के देखिएगा और चैनल को like और subscribe जरूर कीज़ेगा